तो अभी हम बात करेंगे तुला लगन वालों के लिए जो जनवरी 23 का गोचर है कैसा रहने वाला है और आपको इस गोचर के क्या परिणाम मिलने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले अगर बात करें यहाँ तो जो आपकी कुंडली आपको सामने दिखाई दे रही है, इस कुंडली को जनवरी 23 के हिसाब से ही बनाया गया और यहाँ पर कुछ गोचरीय स्थितियों में परिवर्तन जरूर हो सकते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे गोचरीय स्थितियों को। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे सूर्य को, तो सूर्य 14 जनवरी तक धनु राशि में रहेंगे। इसके बाद ये मकर में जाएंगे। बुध धनु राशि में गोचर करेंगे और 17 जनवरी 2023 तक वक्री रहने वाले। शुक्र मकर में गोचर कर रहे हैं और 22 जनवरी को इनका प्रवेश कुंभ में होगा। मंगल वृषभ में वक्री चल रहे हैं और 13 जनवरी 2023 तक ये वक्री रहने वाले वृषभ में ही। गुरु मीन में गोचर कर रहे हैं इस समय और शनि मकर में गोचर कर रहे हैं। 17 जनवरी को कुंभ में शनि प्रवेश करेंगे। चंद्रमा 1 जनवरी को मेष राशि में गोचर करते हुए दिखेंगे। Rahu अभी मेष में गोचर कर रहे हैं और Ketu तुला में गोचर कर रहे हैं। तो ये गोचरीय स्थितियां जहां पर आप देख सकते हैं कौन सा ग्रह कहाँ गोचर में अभी स्थित है। तो अब हम बात करते हैं और देखते हैं कि आपको रिजल्ट इसके क्या मिलने वाले। सबसे पहले अगर बात करें शुक्र की, तो शुक्र का गोचर होगा मकर में और मकर में इनका जो गोचर होगा इस मंथ में आपके लिए काफी अच्छा रहेगा, क्योंकि आप अपने घर के सुख पर ज्यादा से ज्यादा फोकस करेंगे, लग्जरी चीजों के सुख पर सबसे ज्यादा फोकस करेंगे। तो ये वो समय है जब आप अपने घर के कामों को बहुत अच्छे से निपटा लेंगे, घर में कोई ना कोई लग्जरी वस्तु लेके आएंगे और कुछ डेकोरेशन वगैरह पे भी आप खर्चा करने वाले हो। घर में कोई ना कोई सेलिब्रेशन हो सकता है, किसी की बर्थडे पार्टी वगैरह का या कोई और सेलिब्रेशन आपका हो सकता है घर पे, तो उसको आप बहुत अच्छे से एंजॉय करने वाले हो। तो ये समय में घर पर एक तरह से मौज मस्ती वाला माहौल रह सकता है। शुक्र का गोचर काफी अच्छा, बेहद अच्छा आप लोगों के लिए जाएगा। अब शुक्र अगर यहाँ पर है तो वो आपको आपके प्रोफेशन में भी सपोर्ट करने वाले, और 22 जनवरी को ये चेंज होंगे, तो 22 जनवरी तक ये वो समय है जब आप अपने करियर को भी काफ़ी अच्छे से संवार सकते हैं। शुक्र से संबंधित जिन लोगों का भी प्रोफेशन है उनको काफ़ी विशेष फायदा यहाँ होगा और आपको यहाँ पर प्रोफेशनल अगर देखा जाए करियर में तो काफ़ी ज़्यादा उन्नति देखने को मिल सकती है। थोड़ा आपकी जो पॉपुलैरिटी है वो भी बढ़ सकती है। शुक्र का आपके टेंथ हाउस को देखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर होगा अगर आप आर्टिस्टिक फील्ड में काम कर रहे हैं या कोई और ऐसे प्रोफेशन में है तो। इसके अलावा शुक्र फिर पंचम भाव में जाएंगे। पंचम भाव में जाने से आपका पहले से अगर किसी के साथ कोई प्रेम संबंध है तो यहाँ पर कुछ नर्वसनेस आपको महसूस हो सकती है। प्रेम संबंधों के लिए वैसे ये गोचर उतना अच्छा होगा नहीं, क्योंकि यहाँ शनि होंगे और शनि इन सब चीज़ों को फॉलो नहीं करते और काफ़ी सीरियसली अगर आप फिर भी अगर किसी के साथ प्रेम संबंधों को निभाने वाले तो काफ़ी सीरियसली निभाने वाले हो, और हो सकता है ऐसा सामने वाले का सपोर्ट आपको ना ही मिले, तो कुछ हद तक यहाँ पर कुछ आपको फ्रस्ट्रेशन देखने को मिले या कुछ ऐसे मामलों में जहाँ पे आप बिल्कुल सही हैं बट सामने वाला बिल्कुल गलत हो सकता है।
शुक्र का पंचम में जाना संतान के प्रति बहुत ज़्यादा प्रेम को दिखाता है, संतान से बहुत ज़्यादा अटैचमेंट को दिखाता है और पंचम भाव से रिलेटेड कार्यों से कुछ ना कुछ धन कमाने को आप लोग देखेंगे। इसके साथ ही क्योंकि यहाँ शनि के साथ शुक्र रहने वाले तो मैरिड लाइफ को लेके भी कुछ प्रॉब्लम्स आप लोगों को फिलहाल आ सकती है। अब शुक्र जब पंचम में जा रहे तो शुक्र आपके लग्नेश है तो संतान की चिंता और और भी बहुत सारे कामों की आप लोग चिंता करने वाले हो। अब आप में कोई भी क्रिएटिविटी है तो क्रिएटिविटी का आप यहाँ पे विकास कर सकते हो और ज़्यादा क्रिएटिव आप लोग बन सकते हो। लेकिन शनि का जो गोचर है वो भी अच्छा ही है, शनि इतना अभी खराब नहीं कह सकते हम। तो कुल मिला के जो शुक्र का गोचर है वो आपको दोनों ही भाव में, चाहे वो चतुर्थ में हो चाहे वो पंचम में हो, लाभ देगा। लेकिन सबसे ज्यादा लाभ आपको चतुर्थ हाउस में शुक्र के इस गोचर में होगा। इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ से मंगल के बारे में बात करते हैं। मंगल का गोचर देखिए, मंगल सेकंड और सेवंथ लॉर्ड है और मंगल का गोचर अष्टम में है, तो ससुराल पक्ष से फिलहाल आपके संबंध ठीक नहीं चल रहे होंगे या मैरिड लाइफ को लेके भी कुछ दिक्कतें इस समय काफी ज्यादा होंगी आप लोगों को। लेकिन ये स्थिति बहुत जल्दी ही आपकी बदल जाएगी और तेरह जनवरी तक वृषभ में मंगल वक्री है, तो कुछ मामलों में यहाँ पर आपको बेहद खराब नतीजे देखने को मिल सकते हैं। मंगल यहाँ से जैसे ही मार्गी होंगे तेरह तारीख के बाद आपको कुछ बेहतर रिजल्ट मिल सकते हैं, लेकिन जीवन साथी की सेहत का कुछ इश्यू अभी भी बना रह सकता है। और अगर आप बाहर ट्रेवल करते हैं कहीं या कोई लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं तो एक्सीडेंट वगैरह का सावधानी जरूर रखें। मंगल का ये गोचर कुछ ना कुछ आपको यहाँ पे अपने जो विरासत में जो कुछ आपको धन मिलता है, पैतृक संपत्ति जो मिलती है, उसका विवाद अभी खड़ा कर सकते हैं, तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना होगा। हालाँकि आप इस समय अपने प्रॉपर्टी जैसे मामलों पर ज़्यादा फोकस कर सकते हैं मंगल के इस गोचर में। इसी के साथ आपको कोई ना कोई फायदा अवश्य यहाँ पर मंगल के इस गोचर में होगा, चाहे वो प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो चाहे वो धन से रिलेटेड हो, लेकिन यहाँ कुछ ना कुछ समस्याएँ यानी विवाद जरूर होंगे। इसके साथ ही देखिए आपका अगर कोई बिजनेस है तो बिजनेस में आपके साथ चीटिंग हो सकती है। आपकी जो अगर पार्टनरशिप है किसी के साथ बिजनेस में तो आपकी पार्टनरशिप टूट भी सकती है, तो ये सब आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इसके साथ ही थोड़ा खान पान पर अच्छे से ध्यान दें और किसी के साथ भी आपका जो व्यवहार है वो खराब नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज आप लोगों को काफी ज्यादा दिक्कतें आ सकती हैं। अब हम बात करते हैं गुरु के गोचर के बारे में। देखिए गुरु का अगर गोचर आप लोग देखेंगे तो अभी मीन राशि में गुरु गोचर कर रहे हैं और वो आपके तृतीय से हैं, तो काम को लेके कुछ ट्रेवलिंग बढ़ जाएगी और बार-बार आपका जॉब में कुछ चेंजेस आना या वर्क प्लेस पे कुछ ना कुछ चेंजेस आना, आपका जॉब वाला स्थान बदल सकता है और काम की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस आपके पर्सनल लाइफ में आ सकता है।
गुरु अगर आपके छठे घर में गोचर करें तो हम ये भी कह सकते हैं कि कुछ लोन वगैरह लेने के लिए आप अभी ट्राई करेंगे। लोन वगैरह या कहीं से कोई उधार पैसा मिल जाए तो आप अपना काम निकालेंगे। अब गुरु छठे घर में है तो अपनी ही राशि में, तो उतना भी कोई ज़्यादा यहाँ प्रॉब्लम नहीं है, पर फिर भी स्वास्थ्य को लेके थोड़ा सा इश्यू ज़रूर आ सकता है आप लोगों को और थोड़ा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ सकती है। साथ ही आपसे आपके जो कलीग हैं वो कुछ सलाह ले सकते हैं इस दौरान, या कोई आप ऐसा कंसल्टेशन से संबंधित काम कर सकते हैं जिससे आपको कुछ धन आएगा, कुछ इनकम आप लोगों को होगी। तो काम की वजह से या हम कहें कि आप अपने करियर की वजह से इस दौरान काफ़ी ज़्यादा भागदौड़ भी करने वाले हो, काफ़ी ज़्यादा एक्टिव भी रहने वाले हो। अब बात करते हैं शनि के बारे में। देखिए शनि का जो गोचर है, शनि आपके फोर्थ और फिफ्थ लॉर्ड है और शनि का गोचर इस मंथ में पंचम भाव में रहेगा। पंचम भाव में रहने से आपको काफ़ी ज़्यादा फायदे होंगे। संतान को लेके कुछ अभी डिले दिखता है, लेकिन प्रेम संबंधों के मामले में उतनी अच्छी स्थिति हम नहीं मान सकते, पर आपने कहीं पर पैसा लगाया है, कहीं पर पैसा इन्वेस्ट किया है तो उस पैसे से आपको रिटर्न बहुत ज़्यादा आ सकता है। शनि का पंचम का गोचर आपके लिए कुछ धन संबंधी मामलों में अच्छा रहेगा और एक रेगुलर इनकम अगर आप जनरेट करना चाहते हैं, कहीं से रेगुलर इनकम आप पाना चाहते हैं, तो वो स्थिति में आपके लिए शनि अच्छे रहेंगे। अब शनि यहाँ पर आपके पंचम में गोचर कर रहे हैं तो वो फोर्थ लॉर्ड भी है, तो फोर्थ हाउस के कार्यों के लिए आप अपने आप को काफी अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। और क्योंकि आपकी जो लग्नेश है वो खुद फोर्थ हाउस में इस मंथ में रहने वाले, तो इस वजह से फोर्थ हाउस के कार्यों और फोर्थ हाउस से रिलेटेड और भी अन्य कुछ काम हैं तो उनके ऊपर फोकस ज़्यादा से ज़्यादा रहना चाहिए। करियर पर तो आपका फोकस रहना ही चाहिए। इसके साथ ही शनि की जो दृष्टि है वो आपके सप्तम भाव पे भी पड़ेगी। सप्तम भाव पे दृष्टि पड़ने से कुछ हद तक अगर आप कोई मामले में उलझे हुए हैं सेवंथ हाउस को लेके तो वहां पर कुछ रिलीफ आप लोगों को देखने को मिल सकती है। पर फिलहाल जब तक मंगल वक्री हैं तब तक कुछ यहाँ पे ज्यादा फायदा होने की उम्मीद हम नहीं कर सकते। इसके साथ ही यहाँ पर आपके सेकंड हाउस को भी शनि देख रहे हैं तो आपको इनकम रेगुलर आएगी, लेकिन कुछ हद तक फैमिली में बाउंडेशन वगैरह का भी सामना करना पड़ सकता है या कुछ आप बहुत सोच समझ के खर्च करने वाले हो अपना पैसा। इसके बाद यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बुध के बारे में। देखिए बुध आपके नवम और आपके बारहवें घर के स्वामी बुध का गोचर तृतीय भाव में होगा तो आपका कम्युनिकेशन काफ़ी बेहतर रहेगा। हालांकि बुध अभी 17 जनवरी तक वक्री रहने वाले, तो जब तक ये वक्री है कुछ ना कुछ व्यवधान आपके कार्यों में जरूर देखे जा सकते हैं, लेकिन उसके बाद आपके कार्यों में तेजी से प्रगति होगी। इसके साथ ही आप अगर फॉरेन टूर करना चाहते हैं या कोई ऐसा काम आप करना चाहते हैं, आप एक बहुत अच्छे क्रिएटर हैं और कुछ क्रिएटिव वर्क करना चाहते हैं तो बुध के इस गोचर में आप कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप एक्टिव रह सकते हैं। इसके साथ ही कुछ ट्रेवल आपका होगा या कुछ कम्युनिकेटिव जो वर्क है आपका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा।
सत्रह तारीख के बाद वो स्थिति है जहाँ पर बुध आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट दे सकते हैं। तो अगर आप एक पत्रकार हैं या इस प्रकार का कोई काम करते हैं, आप कम्युनिकेशन से जुड़े हुए हैं, किसी भी माध्यम से भले ही आप जुड़े हुए हो सकते हैं, तो आपके लिए काफ़ी बेटर स्थितियां निकल के आ सकती है फ्यूचर में। इसके साथ ही देखिए यहाँ जो बुध हैं जब ये मार्गी होने लगेंगे तो मार्गी होने से आपके जो नाइन्थ हाउस से रिलेटेड काम है वो भी बनने लगेंगे। जैसे जो स्टूडेंट हैं उनका एजुकेशनल कोई वर्क हो सकता है या आपका जो लक है वो भी काफ़ी ज़्यादा साथ देगा। पिता के साथ संबंध काफ़ी अच्छे रहेंगे इस मंथ में और ओवरऑल आपकी जो भी ट्रेवल होंगी उनसे आपको फ़ायदा जरूर होगा। अब यहाँ हम आगे बढ़ जाते हैं और बात करते हैं यहाँ पे अब चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा देखिए आपके टेंथ लॉर्ड है और टेंथ लॉर्ड का गोचर आपके स्टार्टिंग में इस मंथ में आपके सप्तम में होगा। तो वैवाहिक स्थिति और विवाह से संबंधित कुछ विवादों का सामना शुरुआत में अगर आप कर रहे हैं तो टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। बिजनेस को लेके भी चिंता बहुत ज़्यादा रहने वाली है। इसके साथ ही अगर आप अपना बिजनेस और जॉब दोनों ही कर रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा आप टेंशन में आने वाले हो। इसके साथ ही उसके बाद चंद्रमा आगे बढ़ेंगे और चंद्रमा जाएंगे आपके अष्टम भाव में, तो कैरियर को लेके कुछ ना कुछ चिंता फिर भी आपकी बनी ही रहेगी। तो चंद्रमा आगे से आगे बढ़ते हुए अपना गोचर वो पूर्ण करते रहेंगे और आपको रिजल्ट्स देते रहेंगे। चंद्रमा की सर्वोत्तम स्थिति और इनका जो सर्वोत्तम लाभ है आपको वो कर्क राशि में आने पे मिलेगा और सिंह राशि में भी ये बेहतर परिणाम आप लोगों को दे सकते हैं। अब हम सूर्य के बारे में यहाँ बात कर लेते हैं। सूर्य का गोचर काफी महत्वपूर्ण है। सूर्य देखिए आपके तीसरे भाव में प्रवेश करेंगे इस मंथ में और तीसरे भाव में ये रहते हुए आपके चौथे भाव में भी आएंगे। तो यहाँ जो सूर्य का गोचर है चौदह जनवरी तक धनु में है। चौदह जनवरी तक ओवरऑल आपको किसी भी काम को मैनेज करना है, आप बेहतर तरीके से मैनेज करेंगे, अपने डेली के काम को बहुत अच्छे से करेंगे, कुछ ट्रेवल आपको करने पड़ सकते हैं। इसके अलावा आप अपने दोस्तों से कहीं मिलने जाना चाहते हैं या कहीं पर आप कुछ उनके साथ ट्रेवल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इस दौरान देखिए आपका कहीं पर पैसा अटका हुआ है या अपने दिल्ली के बिजनेस पर्पज़ के लिए या किसी भी ऐसे काम के लिए आप कहीं जाना चाहते हैं तो इस दौरान आप जा सकते हैं और कुछ ऐसा काम आप कर सकते हैं जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना हो, आपको किसी काम को बहुत अच्छे से मैनेज करना हो, तो वो काम आप इस समय ज़रूर करना चाहेंगे। अब सूर्य का ये गोचर आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा भी देगा क्योंकि आप में अगर कोई क्रिएटिविटी है तो क्रिएटिव स्किल से आपको फायदा होगा। अपने भाई बहनों, पड़ोसी, रिश्तेदारों के साथ थोड़ा सा ईगो इश्यू जरूर आ सकते हैं और उनके साथ आपका जो वार्तालाप है इस मंथ में बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो देखिए अगर आपको लाभ कमाना है, पैसा कमाना है या धन कमाना है तो आपको थोड़ा मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा और अपने काम को बहुत अच्छे से मैनेज करते हुए चलना पड़ेगा। अब अगर आपका काम मैनेजमेंट से संबंधित है या किसी भी ऐसे काम से रिलेटेड आप कुछ काम कर रहे हैं तो काफ़ी फायदा इस गोचर में मिलने वाला है। उसके बाद सूर्य प्रवेश करेंगे मकर राशि में। मकर राशि में आने के बाद आपको बहुत हद तक ये संभावना बनेगी कि आपको अपने काम की वजह से कुछ पॉपुलैरिटी मिलेगी और जो लोग भी अभी सरकारी क्षेत्र में ट्राई कर रहे हैं उनको काफ़ी लाभ होगा। सूर्य के फोर्थ हाउस में आने की वजह से कुछ प्रॉपर्टी वगैरह के लाभ हो सकते हैं और परिवार का पूर्ण सहयोग आप लोगों को रहेगा। इसके साथ ही सूर्य क्योंकि टेंथ हाउस को देख रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब वगैरह लगने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को रहने वाले। तो अगर आप सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये मंथ आपके लिए काफ़ी बेहतर है। लगभग आधे मंथ के बाद आपको सफलता जरूर मिल सकती है। इसके साथ ही सूर्य का आपके फोर्थ हाउस में आना, ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि फोर्थ हाउस के कार्यों से भी आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिल सकता है और परिवार का जो सहयोग है आप लोगों को काफ़ी अच्छा रहेगा। तो अब हम यहाँ पर आगे बढ़ जाते हैं। देखिए Rahu Ketu के बारे में हम बहुत बार चर्चा कर चुके हैं तो अभी इसके बारे में चर्चा कोई नहीं करेंगे। अब कुछ अच्छे और खराब दिनों की बात भी यहाँ कर लेते हैं। देखिए सबसे अच्छे दिनों में अगर देखा जाए आप लोगों के लिए तो 7 से 11 तारीख तक ये दिन काफ़ी बेहतर, काफ़ी अच्छे रहने वाले। उसके बाद 19 और 20 ये दो दिन और निकल के आते हैं जहाँ पे आप अपना कोई भी काम इन दिनों में पूरा कर सकते हो। इसके बाद कुछ खराब दिनों की अगर बात करें तो चंद्रमा जब मीन राशि में गोचर करेंगे 25 और 26 तारीख को, ये समय आपके लिए काफ़ी मुश्किल भरा हो सकता है। काम को मैनेज करने में काफ़ी मुश्किल आप लोगों को आ सकती है। 25 और 26 को किसी भी काम को अगर आप मैनेज कर रहे हैं, डेली का अपना जो रूटीन है उसको भी पूरा करने में आपको कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। चंद्रमा का गोचर जब टॉरस में होगा, वृषभ में, तो 2 से 4 तारीख तक और 30 तारीख को ये समय आपके लिए कुछ अचानक धन लाभ का होगा। इस दौरान किसी से कोई लड़ाई झगड़ा या कुछ वाद विवाद हो सकता है। इसके साथ ही इन दिनों में अचानक धन लाभ होने के भी संकेत मिल रहे हैं। चंद्रमा जब देखिए आपके 12वें भाव में गोचर करेंगे तो 12 से 14 तारीख तक का ये समय आपको थोड़ा ध्यान से गुजारना होगा। 12 से 14 तारीख तक अगर आप कोई बहुत महत्वपूर्ण डिसीजन लेना चाहते हैं, कोई ऐसा आप काम करना चाहते हैं महत्वपूर्ण काम, तो वो आपका अटक सकता है। कुछ लिए गए डिसीजन आपके गलत साबित हो सकते हैं। स्वास्थ्य को लेके भी कुछ इश्यूज आप लोगों को आ सकते हैं इन 3 दिनों में। तो ये कुछ दिन है जहां पे आप कुछ परेशानियां महसूस करने वाले हो। बाकी ओवरऑल आपके लिए काफी अच्छा मंथ ये रहने वाला है। तो फिलहाल हम चर्चा कर चुके हैं। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।